Hello friends, you are welcome in your own channel Greatपाठशाला। आज हम ग्रामर का सबसे पहला वीडियो, सबसे पहला क्लास सेंटेंस के प्रकार और सेंटेंस के स्ट्रक्चर को शुरू कर रहे हैं। सेंटेंस के स्ट्रक्चर के बारे में जानना बहुत ही जरूरी होता है क्योंकि ये टेंस को सीखने में मदद करता है, ये वर्ड्स को एक सीक्वेंस में लगाने में मदद मिलती है। तो अतः हमें सेंटेंस के प्रकार और सेंटेंस के स्ट्रक्चर पढ़ना जरूरी हो जाता है। चलिए शुरू करते हैं। The sentence, its kind and structure. जब सेंटेंस के काइंड्स की बात करते हैं तो जो सबसे पहला काइंड्स आता है वो है सिंपल सेंटेंस। यहां पर हम सिंपल सेंटेंस के प्रकार के बारे में पढ़ेंगे। सेंटेंस आपके तीन प्रकार के होते हैं, सिंपल, कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स। अगर इनको हम यहां थोड़ा छोटा पढ़ लें, क्योंकि हम इन दो के बारे में नहीं पढ़ेंगे, सिंपल सेंटेंस के काइंड्स के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो सिंपल सेंटेंस क्या होता है? देखिए, सिंपल सेंटेंस में केवल एक फिनिट वर्ब होती है, केवल एक फिनिट वर्ब। कहने का मतलब है, अब पूछेंगे आप फिनिट वर्ब क्या होती है। देखिए, फिनिट वर्ब का मतलब है जो वर्ब सब्जेक्ट के नंबर, सब्जेक्ट के जेंडर और सब्जेक्ट के पर्सन के अनुसार बदलती है, पर्सन के अनुसार प्रयोग होती है, उसको हम फिनिट वर्ब बोलते हैं। जैसे हम कहें ही गोज आई गो, देखिए आई के साथ गो लगा और ही के साथ गोज, तो ये वर्ब जो है अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग प्रयोग हो रही है, ऐसी वर्ब को हम फिनिट वर्ब कहते हैं। तो कहने का अर्थ यह है, जिस सेंटेंस में केवल एक फिनिट वर्ब होती है वो सिंपल सेंटेंस कहलाता है। कंपाउंड, अगर किसी भी सेंटेंस में एक से ज्यादा वर्ब है, एक, दो, तीन, चार, पांच, जितने भी वर्ब है, वो सेंटेंस सिंपल नहीं हो सकता, या तो कंपाउंड होगा या आपका कॉम्प्लेक्स होगा। कैसे डिसाइड करेंगे, जिनको हम बाद में पढ़ेंगे, फिलहाल हम थोड़ा सा बता दे रहे हैं कि कंपाउंड का मतलब है एक प्रिंसिपल क्लॉज और दूसरा कोऑर्डिनेट।
क्लॉज होता है, समान पदीय क्लॉज, एक प्रिंसिपल क्लॉज। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में क्या होता है, एक प्रिंसिपल क्लॉज होता है और दूसरा सबऑर्डिनेट क्लॉज होता है। तो ये पहचान है। हम बात कर रहे थे सेंटेंस के काइंड्स की, तो हम ये तो वर्ब के होने के अनुसार है, लेकिन अब हम बात कर रहे हैं सिंपल सेंटेंस के प्रकार की। तो इसे डिलीट कर दे रहा है, अगले बढ़ते हैं। सिंपल सेंटेंस की जब प्रकार की बात होती है तो सबसे पहला प्रकार आता है आपका एसर्टिव सेंटेंस। एसर्टिव सेंटेंस का अर्थ है कथनात्मक वाक्य, जब भी कोई बात कही जाती है। इंटरोगेटिव सेंटेंस मतलब प्रश्नवाचक वाक्य। तो नेचुरल है कि इंटरोगेटिव सेंटेंस में प्रश्न पूछा जाएगा। इंपेरेटिव सेंटेंस, इनको हम आज्ञा सूचक वाक्य कहते हैं, इसमें आज्ञाएं होंगी। दूसरा है आपका अगला एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, इसको बोलते हैं विस्मयादि बोधक। विस्मयादि क्योंकि इसमें विस्मय, सडन फीलिंग्स बताई जाती हैं। और अगला है ऑप्टेटिव, यानी कि इच्छा सूचक, इसमें इच्छाएं होती हैं। तो इन फाइव सेंटेंसेस के हम स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे। चलिए और आगे बढ़ते हैं, वन बाय वन इनके बारे में हम पढ़ते हैं। बात है आपकी एसर्टिव सेंटेंस की, तो हमने आपसे कहा इसमें क्या होता है, इसमें कथन होता है। कथन का मतलब स्टेटमेंट, इसमें स्टेटमेंट होता है, कथन होता है, बात कही जाती है, सीधे सीधे किसी से हम बात करते हैं। सेंटेंस के स्ट्रक्चर से तय होता है कि वाक्य हमारा कैसा है। जो सेंटेंस सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट के सीक्वेंस में, इसके क्रम में लगा होता है, जिस सेंटेंस का क्रम सब्जेक्ट वर्ब और ऑब्जेक्ट होता है, उस सेंटेंस को हम एसर्टिव सेंटेंस कहते हैं। वर्ब आपकी एक सेंटेंस में दो प्रकार की होती हैं, एक हेल्पिंग वर्ब जिनको हम सहायक क्रिया बोलते हैं, और मेन वर्ब जिन्हें मुख्य क्रिया बोलते हैं। वर्ब आपकी दो प्रकार की, सहायक क्रिया और मुख्य क्रिया हो सकती है। अब इस एग्जाम्पल को देखते हैं। This boy plays hockey, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट। ये सेंटेंस जो है ये एसर्टिव है क्योंकि सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट के क्रम में लगा है। This boy does not play hockey, ये ऑब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट है, तो सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट के क्रम में लगा है, एसर्टिव है। अब बात आती है, अब जब एसर्टिव सेंटेंस होता है तो आपने भी सुना है कि अफर्मेटिव और नेगेटिव फिर क्या होता है। हमने कई बच्चों से बात की है, हमने कहा kinds of sentence बताइए, तो कहते हैं अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव, इंपरेटिव, इस प्रकार बातें करते हैं। देखिए अफर्मेटिव और नेगेटिव क्या है। देखिए अफर्मेशन और नेगेशन से मतलब होता है काम का होना और काम का ना होना। इस सेंटेंस में देखिए नॉट नहीं लगा है तो ये आपका अफर्मेटिव है। अफर्मेटिव मतलब स्वीकारात्मक बात, इसमें काम हो रहा है, काम का होना अफर्मेटिव, डज नॉट प्ले काम का ना होना नेगेटिव। तो काम का होना अफर्मेटिव, काम का ना होना नेगेटिव। लेकिन बात आती है स्ट्रक्चर की, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट का स्ट्रक्चर आपका एसर्टिव सेंटेंस। तो ये एसर्टिव का अफर्मेटिव और ये सेंटेंस एसर्टिव का नेगेटिव। उम्मीद कर रहे हैं आपको एसर्टिव सेंटेंस समझ में आ गया होगा। अब हम आगे सेंटेंस में बढ़ते हैं, वो है आपका और सेंटेंस देख लेते हैं। Example, they are reading their books, are helping verb है और रीडिंग मेन वर्ब है, सब्जेक्ट और object, subject helping verb main verb object. Sentence आपका कैसा है? Assertive. They are not reading, helping verb के बाद not, object subject, sentence assertive. अब बात आती है हेल्पिंग वर्ब, एक नोट कर लीजिए, हेल्पिंग वर्ब एक सेंटेंस में मैक्सिमम तीन होती हैं। ये आपका she will have been reading her books since morning, she आपका सब्जेक्ट है और हेल्पिंग वर्ब आपकी तीन है, will, have, been. ये तीन हेल्पिंग वर्ब एक साथ होती हैं। जब भी नेगेटिव बनता है तो यही नोट बता दे रहा हूं कि फर्स्ट हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगा देते हैं तो आपका नेगेटिव बनता है। यह बात यही नोट कर लीजिए। एक सेंटेंस में मैक्सिमम तीन हेल्पिंग वर्ब हो सकती हैं, केवल पहली हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगाएंगे तो आपका नेगेटिव बन जाएगा। और ये मेन वर्ब है, तो he she will have been reading her book since morning, ये आपका फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का वाक्य है। अब हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस की बात करते हैं। देखिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस की बात होती है तो देखिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस आपके दो प्रकार के होते हैं। पहले हेल्पिंग वर्ब से शुरू होने वाले, ये हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस, जिन्हें हम प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं। कौन से वाक्य कहते हैं? प्रश्नवाचक, मतलब जिन वाक्यों में, जिन सेंटेंसेस में प्रश्न पूछा जाता है, तुम कहां रहते हो, तुम क्या करते हो, क्या तुम खाना खाओगे, ये हिंदी में। तो पहले प्रकार के वाक्य हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं। किससे शुरू होते हैं? हेल्पिंग वर्ब से। और हिंदी में शुरू होंगे, हिंदी में शुरू होंगे क्या से, क्या से शुरू होंगे हिंदी में। तो ध्यान रखिए, ये हिंदी में शुरू होंगे क्या से और इंग्लिश में शुरू होंगे हेल्पिंग वर्ब से। तो इनका जो स्ट्रक्चर है वो सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब लेकर होता है। अब यहां पर हम एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए एग्जाम्पल देखिए, सेंटेंस हमने पहले पढ़ा, ही इज प्लेइंग हॉकी। ये सेंटेंस आपका असर्टिव है। क्या करते हैं कि इस हेल्पिंग वर्ब और इस सब्जेक्ट को हम इन्वर्स कर देते हैं। बिना हेल्पिंग वर्ब के ना तो नेगेटिव बनता है, बिना हेल्पिंग वर्ब के ना इंट्रोगेटिव बनता है। तो इस हेल्पिंग वर्ब को अगर हम सब्जेक्ट से इन्वर्स करके शुरू में ले आते हैं तो यह आपका वाक्य इंटरोगेटिव बन जाता है। तो इसका इंटरोगेटिव क्या बनेगा? इस सेंटेंस का इंटरोगेटिव बनेगा is he playing hockey, फिर इंटरोगेटिव साइन लगा जाएगा। तो समझ रहे हैं, केवल एसर्टिव सेंटेंस जो होता है उससे हम इन्वर्स कर देते हैं, उससे हम हेल्पिंग वर्ब को इन्वर्स कर देते हैं और सब्जेक्ट से पहले लगा देते हैं, वो आपका क्या वाला इंटरोगेटिव सेंटेंस बन जाएगा। और एग्जाम्पल देखते हैं, इसको केवल एग्जाम्पल के द्वारा ही समझा जा सकता है। देखिए सेंटेंस है आपका, they will have done their work. ये आपका एसर्टिव सेंटेंस है। क्या करना है, हमने कहा पहली हेल्पिंग वर्ब के बाद नोट लगाते हैं, पहली हेल्पिंग वर्ब को ही शुरू में ले लेते हैं। तो इसको सब्जेक्ट से इन्वर्स कर लीजिए, यानी कि विल शुरू में ले लीजिए, विल शुरू में ले लिया तो ये आपका जो सेंटेंस बना will they have done their work और इंट्रोगेटिव साइन लगा दीजिए, ये आपका क्या वाला इंट्रोगेटिव सेंटेंस बन जाता है या हेल्पिंग वर्ब से शुरू होने वाला इंट्रोगेटिव सेंटेंस बन जाता है। अब हम बात करते हैं दूसरे टाइप के सेंटेंस की। तो दूसरा टाइप का जो सेंटेंस होता है वो प्रश्नवाचक शब्द यानी कि क्वेश्चन वर्ड से शुरू होता है, बिगिंस विद क्वेश्चन वर्ड। जैसे why do you beat him, तुम उसे क्यों पीटते हो। तो इस सेंटेंस में ये क्वेश्चन वर्ड है और ये आपकी हेल्पिंग वर्ब है। जब क्वेश्चन वर्ड और helping verb subject verb object के जो एसर्टिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है उसके शुरू में ले लेते हैं तो वो आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस बन जाता है। हिंदी में सेंटेंस में प्रश्नवाचक शब्द वाक्य के बीच में होते हैं। जैसे हम कहें तुम कहां जा रहे हो, ये सेंटेंस आपका इंटरोगेटिव है। कौन सा वाला है? जिसमें प्रश्नवाचक शब्द सेंटेंस के बीच में है, तुम कहां जा रहे हो। तो ऐसे में क्या करते हैं हम इस क्वेश्चन वर्ड को सबसे पहले वेयर, फिर उस टेंस की हेल्पिंग वर्ब को ये आर, वेयर आर, सब्जेक्ट को यू, फिर वर्ब को गोइंग। तो ये जो सेंटेंस बनता है ये आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस दूसरे प्रकार के बनता है। ये दो प्रकार के आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस शुरू होता है। तो पहला हेल्पिंग वर्ब से और दूसरा क्वेश्चन वर्ड और हेल्पिंग वर्ब से। अगर हम और बात करें तो देखिए एक सेंटेंस का स्ट्रक्चर हम और लेते हैं इसी में। इस सेंटेंस को देख, देखिए आप, इसको थोड़ा सा ऊपर कर ले रहे हैं। देखिए प्रश्न है, तुम्हें कौन पढ़ाता है? ये सेंटेंस शुरू होगा हमारा हु से। हु टीचेस यू, तुम्हें कौन पढ़ाता है। अब बताइए इसमें हेल्पिंग वर्ब कहाँ है, जबकि हमने कहा कि क्वेश्चन वर्ड के बाद हेल्पिंग वर्ब होनी चाहिए, इसमें हेल्पिंग वर्ब नहीं है। ऐसा क्यों है, हम इस पर बात कर रहे हैं। देखिए हमारे तीन इंट्रोगेटिव शब्द हैं, एक है आपका हु, व्हाट और विच। ये सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट का काम सीधे सीधे करते हैं। अगर हम इस हु को रिप्लेस करें और इसके जगह एक नाउन राम रख दें तो राम टीचेस यू, तो यहां पर राम इस सब्जेक्ट का काम सीधे कर रहा है। तो ऐसे प्रश्नवाचक शब्द जो सीधे सब्जेक्ट का काम करते हैं वो सीधे उनके बाद सीधे वर्ब प्रयोग होती है। तो हु टीचेस यू, तो ये सेंटेंस सब हु कर्ता का काम करेगा, टीचेस वर्ब है और यू ऑब्जेक्ट है। तो ये आपका इंट्रोगेटिव सेंटेंस हु वाला होता है। हम अगले वर्ड से बनाते बनाकर देखते हैं। देखिए तुमको किसने या किस बात ने दुखी किया। इस सेंटेंस को देखिए, व्हाट मेड यू सैड। इस सेंटेंस में देखिए ये व्हाट सब्जेक्ट का काम कर रहा है। तो कहने का मतलब है हमारे व्हाट, हु और विच, इन तीन जो आपके इंट्रोगेटिव प्रोनाउन हैं ये सीधे सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट का काम करते हैं, तो उनके साथ सीधे मेन वर्ब आती है। बाकी जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर, क्वेश्चन वर्ड और helping verb subject verb object से शुरू में रखे जाते हैं, और जो पहले वाले क्या वाले वाक्य होते हैं उनमें हेल्पिंग वर्ब शुरू में रखी जाती है। अब हम बात करते हैं अगले सेंटेंस की। अगला सेंटेंस है हमारा इंपेरेटिव सेंटेंस। इंपेरेटिव सेंटेंस को हम बोलते हैं आज्ञा सूचक वाक्य। आज्ञा सूचक क्योंकि इसमें आज्ञाएं होती हैं, मतलब ऑर्डर्स होते हैं, तो इसमें भाव होते हैं ऑर्डर के, रिक्वेस्ट का भाव होता है, प्रार्थना का भाव होता है, एडवाइज सलाह का भाव होता है, सजेस्ट सुझाव का भाव होता है, प्रपोज प्रस्ताव, बैग माने मांगना, यानी कि बहुत सारे भाव होते हैं। तो पहले जब आज्ञा सूचक वाक्य है तो इनमें आज्ञा, इनके ऑर्डर, रिक्वेस्ट प्रार्थना, एडवाइज सलाह, प्रपोज प्रस्ताव, सजेस्ट, बैग, बहुत सारे भाव होते हैं। दूसरा है ये सेंटेंस जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होते हैं और इनके बाद ऑब्जेक्ट लगा होता है। तीसरा, इनमें सब्जेक्ट यू छुपा होता है। तो इनके बारे में बात कर लें तो ध्यान रखिए, आपने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म अवश्य पढ़ी होगी। ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म अपने आप में एक इंपेरेटिव सेंटेंस होती है। कैसे? किसी भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को जोर से बोल दीजिए, अपने आप में इंपेरेटिव सेंटेंस बन जाएगी। गो जाओ, कम आओ, सिट बैठ जाओ, तो ये प्रत्येक वर्ब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, प्रत्येक वर्ब अपने आप में इंपरेटिव सेंटेंस होती है। जैसे कि कहावत है, there can be no sentence without a verb, if there is only one word in a sentence it must be a verb. कहने का अर्थ यह है, बिना वर्ब के कोई सेंटेंस, बिना क्रिया के कोई वाक्य नहीं बनता। यदि वाक्य में केवल एक ही शब्द है, ओनली अ सिंगल वर्ड, तो वो निश्चित रूप से क्या होगी, वर्ब होगी। तो वो सेंटेंस कौन सा होगा, वो सेंटेंस इंपरेटिव बनेगा। तो इंपरेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर समझ गए होंगे कि इंपरेटिव सेंटेंस जो है वो आपका वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होता है। किससे? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होता है और इसके बाद ऑब्जेक्ट लगा होता है। दो, पहली और दूसरी बात समझ में आ गई होगी। तीसरी बात, इनमें कर्ता यू होता है, वो भी छिपा होता है। जैसे कि ओपन द डोर, दरवाजा खोलो, किससे कही बात हम यही तो कहते हैं, तुम दरवाजा खोलो, तुम ऐसा कर लो, तुम वैसा कर लो, यानी कि आज्ञाएं हमेशा तुमको दी जाती हैं, आज्ञा हमेशा यू को दी जाती है। ऐसा तो नहीं कहते मैं ऐसा कर ले, वह ऐसा कर ले, नहीं, तुम ऐसा कर लो। तो इसमें कर्ता जो है वो यू बोलते नहीं बल्कि छिपा होता है, क्योंकि सारे आदेश यू को दिए जाते हैं। अब हम इनके कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। देखिए, ओपन द डोर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू है, द डोर ऑब्जेक्ट है। प्लीज हेल्प मी, ये हेल्प मी से शुरू है, प्लीज जो है रिक्वेस्टिंग भरा शब्द है, प्लीज को हम बाद में भी लिख सकते हैं, ऐसा भी कह सकते हैं हेल्प मी प्लीज, इस सेंटेंस को इस प्रकार भी लिखा जा सकता है। अगले बढ़ते हैं, कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए कुछ सेंटेंस हैं। अगर हम नेगेटिव की बात करें तो ये आपका वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट है, तो इससे पहले डू नॉट यानी कि डोंट लगा करके हम नेगेटिव बनाते हैं। तो do not make a noise, don't sit here, don't go there, don't do that this, don't do that, don't open the door, यानी कि डू नॉट लगा करके हम नेगेटिव बनाते हैं। देखिए नेगेटिव का मतलब होता है नॉट का होना और नेगेटिव और अफर्मेटिव का मतलब होता है नॉट का ना होना। ये वाक्य आपका नेगेटिव है, ये वाक्य आपका अफर्मेटिव है, ये नेगेटिव है, ये अफर्मेटिव है। तो अफर्मेटिव नेगेटिव किसके हैं? ये इंपेरेटिव के हैं, क्योंकि इंपेरेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है और अफर्मेटिव और नेगेटिव जो है नॉट का होना ना होना।
कुछ सेंटेंस लेट से शुरू होते हैं। देखिए लेट का मतलब होता है अनुमति देना, अनुमति देना होता है। लेट मी डू दिस, मुझे यह करने दो। लेट मी प्ले, मुझे खेलने दो। लेट हिम गो देयर, उसे वहाँ जाने दो। तो जो लेट से शुरू होते हैं वहाँ दो की आवाज आती है, क्योंकि ये अनुमति देने के लिए प्रयोग होते हैं। और दूसरे सेंटेंस होते हैं शुरू लेट अस से। तो देखिए इनका स्ट्रक्चर होता है लेट अस से शुरू होते हैं, लेट अस के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी होती है। तो इनका मतलब होता है, अर्थ निकलता है आओ हम, चलो हम, लेट अस आओ हम, प्ले अ मैच, एक मैच खेलते हैं। तो ये हमारे इंपरेटिव सेंटेंस थे। इंपरेटिव सेंटेंस को हम बात करें तो इनमें आज्ञा, इनके ऑर्डर, रिक्वेस्ट, प्रार्थना, एडवाइस, सलाह के भाव होते हैं। ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होते हैं, इनके बाद ऑब्जेक्ट होता है और इनमें कर्ता यू छुपा होता है। तो ये थे हमारे इंपरेटिव सेंटेंस। अब हम बात करते हैं अगले सेंटेंस की तरफ, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, विस्मयादि बोधक। विस्मयादि बोधक का मतलब होता है जिसमें विस्मय होता है, अचानक हृदय से निकलने वाले भाव होते हैं। जैसे हम कहें हमने एक फूल देखा रोज का, रोज फ्लावर देखा, तो हम कहेंगे how beautiful the rose is, गुलाब का फूल कितना सुंदर है। How beautiful the rain is, वर्षा कितनी सुंदर है। तो ये हमारे सडन फीलिंग्स होती हैं हमारे हृदय की जो निकलती हैं। तो इसमें क्या होता है, इसमें स्ट्रांग फीलिंग्स जो है एक्सप्रेस होती हैं, जैसे कि ग्रिफ, हैप्पीनेस, यानी कि दुख की फीलिंग्स, प्रसन्नता की भावनाएँ, ये प्रकट होती हैं। जैसे एलास आई हैव रुइंड, अफसोस मैं बर्बाद हो गया। क्योंकि जब फीलिंग्स होती हैं तो इनके बाद एक्सक्लेमेटरी साइन भी लगता है। जहाँ फीलिंग समाप्त होगी वही साइन, एलास ये फीलिंग है, exclamatory sign, I have ruined. तो ये, ये जो सेंटेंस है ध्यान रखिए, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट, यही तो हमारा सिंपल सेंटेंस का स्ट्रक्चर है। अगर इससे पहले एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस को बनाना है तो हम इंटरजेक्शन रख देते हैं कुछ।
तो एक तो होता है इंटरजेक्शन के द्वारा सेंटेंस को बनाना, तो ये आपका एक प्रकार का एसर्टिव सेंटेंस होता है जिसको पहले हम इंटरजेक्शन लगा करके एक्सक्लेमेटरी बनाते हैं। कुछ सेंटेंस फुल के फुल एक्सक्लेमेटरी होते हैं, जैसे how beautiful the rainbow is, तो यहीं पर हमने साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन लगाया है। What a fool you are, ये पूरा सेंटेंस एक्सक्लेमेटरी है, इसलिए हमने यहां पर साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन लगाया है। Hurrah we have won the match, इसमें खुशी प्रकट की गई है, इस खुशी प्रकट करने वाला शब्द है। और we have won the match ये आपका एसर्टिव है, तो एसर्टिव से पहले हमने इंटरजेक्शन लगा करके एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस बनाया है और ये सेंटेंस आपके फुल के फुल जो है एक्सक्लेमेटरी है। अब हम बात करते हैं अगला सेंटेंस ऑप्टेटिव सेंटेंस के बारे में। देखिए ऑप्टेटिव सेंटेंस का मतलब होता है इच्छा सूचक, तो इसमें इच्छाएं होती हैं। इच्छाएं का मतलब किसी को दुआ देना, किसी को बददुआ देना, किसी को कोसना, किसी के वेल बीइंग यानी कि उसकी भलाई की बात बात कहना, ये ऑप्टेटिव सेंटेंस होते हैं। ये सेंटेंस आपके इनमें क्या होता है, प्रेयर, कीन विश यानी तीव्र इच्छा, कर्स, इनके भाव इसमें होते हैं। जनरली जो सेंटेंस है ये मे और विश से शुरू होते हैं, जैसे मे गॉड ब्लेस यू, इनमें भी साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन लगाया जाता है। May you live long, long live the prime minister. और एग्जाम्पल देखते हैं, may God bless you, wish you a very successful married life. ध्यान रखिए बाद में sign of exclamation. Wish you a happy journey together, may your team win the match, happy Deepawali, happy Holi, merry Christmas. तो ये आपकी इच्छाएं होती हैं। तो ये थे हमारे पांच एक्सक्लेमेटरी, ऑप्टेटिव, इंपेरेटिव, इंट्रोगेटिव और एसर्टिव सेंटेंस। यानी कि अगली बात, तो इन सेंटेंस को हमें पढ़ना है, इस सेंटेंस में आ जाता है। तो ये सेंटेंस जो हम सेंटेंस पढ़ रहे हैं, हम क्यों पढ़ें इनको? देखिए, जब स्ट्रक्चर होगा हमारा, तो हमें चाहे हम एसएससी पढ़ रहे हों, चाहे हम एसएससी में सीजीएल पढ़ रहे हो या एमटीएस पढ़ रहे हो, बैंक पढ़ रहे हो, एनडीए पढ़ रहे हो, कोई भी हो, सबसे पहली शुरुआत आपको सेंटेंस से ही करनी पड़ेगी और उसका ये स्ट्रक्चर या इससे पहले हेल्पिंग वर्ब वाला स्ट्रक्चर या इंपरेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर, ये हमें स्ट्रक्चर हमारे एग्जाम में एरर डिटेक्शन करने में मदद करते हैं। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। Thank you, all the best. ज़्यादा लंबा तो ना है।